नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त yash sir, और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं Polymer Chemistry से रिलेटेड चैप्टर। तो क्या होता है शब्द Polymer? Polymer शब्द का मतलब होता है मैनी monomer. अगर आप ध्यान से इस वर्ड को पढ़ें तो ये दो शब्दों से बना है। पहला कौन सा है? पॉली। पॉली का मतलब होता है मैनी, और जो मर है ये ग्रीक वर्ड मेरोज से रिलेटेड होता है और जिसका मतलब होता है मैनी। अब आपने देखा होगा कि बहुत सारे जगह पे ग्रीक या लैटिन शब्द ही आते हैं। अब इसके पीछे कारण क्या है? The reason behind that is simple कि उनकी सिविलाइजेशन काफ़ी रिच थी। The people over there were quite intelligent, काफ़ी इंटेलिजेंट थे, समृद्ध बोलते हैं ना अपन हिंदी में, वैसा था। तो इसीलिए बहुत सारे शब्द वहाँ से लिए गए हैं। तो Polymer मतलब एक ऐसा केमिकल सब्सटेंस या फिर ऐसा सब्सटेंस जो बना है ढेर सारे monomer यूनिट से, और बाकायदा ये आजकल एक Chemistry की ब्रांच भी हो गई है, इसीलिए इसे हम कहते हैं Polymer Chemistry. Polymer का प्रोडक्शन इस टाइम पे बहुत ज़्यादा लेवल पे हो रहा है और आप सोच नहीं सकते कि human life is completely dependent on polymer. तो चलिए आगे देखते हैं चैप्टर में। ये कैन यू रिकॉल सेक्शन जो है ये आपके प्रीवियस नॉलेज से है, या तो आपने कहीं पे अपने लोअर स्टैंडर्ड में पढ़ा होगा या फिर कहीं से आपको इन्फॉर्मेशन मिली होगी। तो देखिए यहाँ पे दिया क्या है। पहला है classify the following material as a biodegradable and non biodegradable. तो बायोडिग्रेडेबल शब्द का मतलब क्या होता है? Bio is related to microbe, degradable मतलब जैसे कोई क्वालिटी है, जैसे फूड है, एक कंटेनर में फूड रखा हुआ है, ओके, ये फूड रखा हुआ है, अगर इसे आप लॉन्ग टाइम तक ओपन छोड़ देंगे तो थोड़े देर के बाद आपको इसमें से फिल्थी स्मेल आने लगेगी। फिल्थी मतलब गंदी स्मेल आएगी। ऐसा क्यों? क्योंकि जो माइक्रोब्स होते हैं वो इसको तोड़ देते हैं, मतलब फूड की क्वालिटी को ख़राब कर देते हैं, और करा क्वालिटी को ख़राब करने को ही हम क्या कहते हैं? डिग्रेडेशन। डिग्रेड करना, तोड़ देना, उसकी क्वालिटी को ख़राब कर देना। तो माइक्रोब से जब क्वालिटी ख़राब होती है या फिर माइक्रोब उसको तोड़ देते हैं तो उसे हम कहते हैं बायोडिग्रेडेबल। तो ऐसे कोई भी केमिकल सब्सटेंस जो माइक्रोब तोड़ के डिकम्पोज कर देते हैं उसे हम क्या कहते हैं? बायोडिग्रेडेबल। जैसे रोटी हुई, राइस हुआ, पल्सेस हुए, ये सारे बायोडिग्रेडेबल होते हैं। ऐसे ही कुछ Polymer भी होते हैं जो बायोडिग्रेडेबल है, और नॉन बायोडिग्रेडेबल ठीक उसका ऑपोजिट, जिसे माइक्रोब डिग्रेड नहीं कर सकते, मतलब तोड़ के उसके छोटे छोटे कॉन्स्टिट्यूएंट्स में अलग नहीं कर पाते। तो थर्माकोल आप सबको पता होगा, गणपति फेस्टिवल के टाइम पे गणेश भगवान के आने के पहले ही पूरा डेकोरेशन होता है और उस डेकोरेशन में थर्मस यूज होता है जो कि नॉन बायोडिग्रेडेबल है। तो जो नॉन होंगे उनके यहाँ पे मैं एन लिख दूंगा, ओके, और जो बायोडिग्रेडेबल होंगे उनके जगह पे बी लिख दूंगा। तो ग्लास, ग्लास आपको पता ही है, कांच, ये भी नॉन बायोडिग्रेडेबल होता है। लकड़ी, लकड़ी तो प्लांट से मिलती है, आपने देखा है बहुत सारे लोग बोलते हैं हमारे दरवाजे सड़ गए, दैट इज बायोडिग्रेडेबल, तो ये बी हो गया। कॉटन क्लोथ्स, हमारे जो कपड़े होते हैं अगर आप देखोगे धीरे धीरे टाइम के साथ अगर इनकी क्वालिटी जो होती है डिग्रेड होती जाती है, और अगर गलती से कहीं ये पानी में या फिर सॉइल में ऐसा एंटर हो जाता है तो माइक्रोब उसे तोड़ देते हैं, तो ये भी बायोडिग्रेडेबल है। पेपर बैग्स, पेपर तो बायोडिग्रेडेबल होता ही है। पॉलीथीन बैग्स देखिए ये नॉन बायोडिग्रेडेबल है, इसीलिए आपने सुना होगा कभी-कभी गवर्नमेंट इसे बैन भी कर देती है। अब नेक्स्ट आता है नाइलॉन रोप्स। नाइलॉन रोप्स आपको पता ही होगा, जिस पे आप अपने कपड़े सुखाने के लिए डालते हैं, ये भी नॉन बायोडिग्रेडेबल है। Next is fruit peels. Fruit peels मतलब जो हमारे, अ, फ्रूट होते हैं उनके छिलके, वो तो बायोडिग्रेडेबल है, आप सबको पता है, उनके ऊपर माइक्रोब एक्टिविटी करके उसे तोड़ देते हैं। तो ये सारा था classification. अब दूसरा क्वेश्चन देखिए, give example of man made material we use in our daily life. अब देखिए यहाँ पे ये चैप्टर Polymer Chemistry में पूछा गया है, तो हमें एग्जाम्पल किसका देना होगा, पॉलीमर्स का। तो आप सुबह उठने के साथ शाम के सोने तक बहुत सारे Polymer का यूज़ करते हैं। सबसे पहले जैसे देखिए, आप उठते हो, ब्रश करते हो, तो जो टूथब्रश होता है वो भी Polymer का बना हुआ है। फिर जिस, जो आप टूथपेस्ट यूज़ करते हो, टूथपेस्ट वो जिसके अंदर रखा होता है प्लास्टिक, वो भी Polymer है। फिर उसके बाद जब आप नहाते हो तो आप जो टब यूज़ करते हो प्लास्टिक से बने हुए, वो भी Polymer है। तो ऐसे ढेर सारे हम बता सकते हैं, आ रहा है आपको समझ में। फिर आप खाना खाते हो तो जो डिश बनी होती है वो भी Polymer है। तो आप सोच नहीं सकते हम इतना ज़्यादा इन्फ्लुएंस है Polymer से। तीसरा देखिए, which material is used in manufacturing of toys and combs. जी हाँ, इसमें भी Polymer ही यूज होता है। और मैं आपको नाम भी बता दूं, पॉलीविनाइल क्लोराइड जनरली यूज होता है ये सब में। ओके, जो कंघी होती है और जो बच्चे खिलौने खेलते हैं वो सब भी Polymer है। अब क्वेश्चन आता है कि सर क्या टॉयज जो है वो पीवीसी बनाए तो हार्मफुल नहीं है? इससे रिलेटेड बहुत ही डिटेल में स्टडी चल रही है और अब ह्यूमन सोच रहे हैं कि टॉयज को बायोडिग्रेडेबल मटेरियल से बनाया जाए। बायोडिग्रेडेबल मटेरियल या फिर आप ऐसे कह सकते हैं कि कुछ ऐसे मटेरियल से बना जाए जिनकी टॉक्सिसिटी बहुत कम हो, क्योंकि नो डाउट जो टॉयज होते हैं उससे बच्चे खेलते हैं तो उनके ऊपर इसका हार्मफुल इफेक्ट हो सकता है। तो जो रिसर्च, जो कंपनीज है जो टायो बनाती हैं, टॉयज बनाती हैं, उनके ऊपर ढेर सारा रिसर्च चल रहा है। ठीक है, आगे देखिए, write examples of thermosetting Plastic articles. Now thermosetting plastic articles क्या होते हैं? ओके, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक आर्टिकल मतलब ऐसे प्लास्टिक जो थर्मोसेटिंग होते हैं। थर्मोसेटिंग मतलब क्या, जिनको आप एक बार शेप दे देते हो तो उनको फिर रीमोल्ड करके आप दूसरा शेप नहीं दे सकते। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है बैकेलाइट। ओके, या फिर आप ले सकते हो पॉलीविनाइल क्लोराइड, या फिर आप ले सकते हो पॉलीप्रोपिलीन, पॉलीप्रोपिलीन, पॉलीप्रोपिलीन। ओके, तो बैकेलाइट जो थर्मोसेटिंग है उसका बेस्ट एग्जाम्पल है। ये ऊपर वाले का मैंने एग्जाम्पल दे दिया आपको, कौन सा, पीवीसी, पॉलीविनाइल क्लोराइड। ठीक है, थर्मोसेटिंग का बेस्ट एग्जाम्पल। सर लेकिन यहाँ पे आर्टिकल पूछा है तो आर्टिकल के लिए आप ले सकते हो स्विचेस। स्विचेस पता है ना, इलेक्ट्रिसिटी के लिए हम जो बटन दबाते हैं वो बैकेलाइट से बना होता है। शू सोल्स, जो शूज होते हैं ना उनके सोल होते हैं ना, वो भी बैकेलाइट से बने होते हैं, अच्छे क्वालिटी वाले हैं, branded like Adidas, Nike and all. I hope आपको समझ में आया होगा। List various properties of plastic. Okay, various property of plastic बताइए। तो सबसे पहला प्रॉपर्टी मैं बताऊंगा प्लास्टिक का कि it is long lasting, it is long lasting. अब इसका मतलब क्या है, ये बहुत ज़्यादा टाइम तक एग्जिस्ट करता है। ठीक है, आप कह सकते हो लॉन्ग लास्टिंग मतलब it is durable, resistant to normal chemical attack, normal chemical attack, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड हुआ, वीक एसिड्स हुए एच टू सी ओ थ्री, उनसे ये बिल्कुल भी अफेक्ट नहीं होता। तीसरा है it is poor conductor of electricity, ये इलेक्ट्रिसिटी को बिल्कुल भी कंडक्ट नहीं करता। आया समझ में? And it is available at cheap cost. ये सारी प्लास्टिक या फिर आप कह सकते हो Polymer की प्रॉपर्टी है। बहुत सारे बच्चों को ऐसा होता है ना कि ये Polymer नाम सुन के समझ में नहीं आता, तो जनरली हम एक एग्जाम्पल देते हैं साइकिल की चेन का। आप सबको पता होगा साइकिल में चेन होती है ऐसे, राइट, ऐसे। और अगर आपने ध्यान से देखा होगा तो ये जो चेन होती है साइकिल की, ये बनी बनी ये बनी होती है छोटे-छोटे यूनिट से। अब ये छोटे-छोटे यूनिट क्या होते हैं वो भी हम आपको बता देते हैं एकदम अच्छे से। तो देखिए यहाँ पे मान लीजिए ये पूरी साइकिल की चेन का एक छोटा सा हिस्सा मैंने ले लिया, ये ऐसे है, तो यही हिस्सा बार बार रिपीट होता है, ऐसे ये रिपीट होते जाएगा बार बार। तो ये जो छोटा सा हिस्सा आप देख रहे हो, इसे थोड़ा सा अलग कलर से दिखा देता हूँ, येलो यूज कर लेते हैं। तो ये जो छोटा सा हिस्सा है इसी को हम कहते हैं monomer. और आप देख रहे हो ये बार बार रिपीट हो रहा है, तो monomer सिंपली होता क्या है, ये एक रिपीटिंग यूनिट होती है, रिपीटिंग यूनिट। तो आई होप आपको Polymer अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब बढ़ते हैं अपने थियरी के ऊपर। तो इंट्रोडक्शन देखिए, today the overall development in polymer science and technology has enriched human life. No doubt ये जो Polymer Chemistry का डेवलपमेंट हुआ इसकी वजह से हमारी लाइफ जो है वो काफ़ी आसान हो गई है। ओके, काफ़ी बोलते हैं ना ईजीली तरीके से सब कुछ हो पा रहा है, क्योंकि हम हर जगह मेटल नहीं यूज़ कर सकते। ओके, आप ऐसे जैसे टूथपेस्ट ही ले लो, टूथपेस्ट आप उसको अगर मेटल के कंटेनर में रखोगे तो सोचो फिर उसे प्रेस करने में कितनी तकलीफ होती है, फिर उसमें से निकालने में टूथपेस्ट को कितना तकलीफ होता। तो ऐसे बहुत सारे एस्पेक्ट हैं जिससे हमारी लाइफ काफ़ी अच्छी हुई है। The world would be at totally different place without polymer such as artificial fibre, plastics and elastomer. अगर ये सारे डिस्कवर नहीं हुए थे होते, artificial fibre, plastic and elastomer, तो हमारी लाइफ कुछ अलग ही रही होती। From the throw away candy wrappers, जो हम लोग कैंडी खाते हैं, आइसक्रीम खाते हैं, उसके जो रैपर होते हैं, okay, to the artificial heart, heart भी आर्टिफिशियल होते हैं, okay, artificial heart. Polymer touch our life at does no other class of material. मतलब जितना Polymer ने हमारे लाइफ पे इम्पैक्ट डाला है उतना किसी और मटेरियल ने नहीं डाला अभी तक। ओके सर, ये आर्टिफिशियल हार्ट मतलब क्या? जी हाँ, ये Polymer से बनाए जाते हैं। ऑलमोस्ट आपको लगेगा कि ये रियल मसल जैसे हैं, but they are made up of actually polymer. ठीक है, आगे देखिए, in short we are living in the world of polymers. हम Polymer की दुनिया में रह रहे हैं। Polymer chemistry emerged as a separate branch of chemistry during the last several decade due to the voluminous knowledge built up in this field and the ever increasing application in everyday life. Polymer के यूज के बेसिस पे ऐसा किया साइंटिस्ट ने कि उसको एक अलग ही ब्रांच बोल दिया, क्योंकि उसमें इतना कुछ था पढ़ने के लिए, इतना कुछ था नया कुछ डेवलप करने के लिए कि एक अलग से ब्रांच बनी गई। और पिछले कई दशकों में टेन इयर्स का एक डिकेड होता है, Polymer इंडस्ट्री भी बहुत सारी सेटअप हुई और Polymer की फील्ड में बहुत ज़्यादा ग्रोथ आया। आया समझ में? आगे देखिए, chemically polymers are complex. Complex मतलब उसको समझना काफ़ी मुश्किल है। जायंट, Macromolecules made from the repeating unit which are derive from small molecules called as monomer. ये मैंने आपको बता दिया, समझ में आया? मैक्रोमोलिक्यूल क्यों? छोटे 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 मॉलिक्यूल्स मिलके ढेर सारा एकदम बड़ा सा एक मॉलिक्यूल बना देते हैं। जैसे साइकिल की चेन का एग्जाम्पल दिया, छोटा छोटा यूनिट बन जुड़ के देखिए कितना बड़ा चेन बना दिया उसने, ठीक है, ऐसा। The word, the term polymer originates from Greek word poly, poly meaning many, ये मैं आपको बता चुका हूँ, एंड मर मीनिंग पार्ट और unit. Interlinking of many unit constitute polymers. मतलब जब आप ऐसे छोटे छोटे monomer को जोड़ दोगे तो आपको फाइनली क्या मिल जाएगा? Polymer मिल जाएगा, ठीक है। Polymer are high molecular mass macromolecules, मतलब इनका जो मॉलिक्यूलर वेट होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है। आप देख रहे हो ten to the power three to ten to the power seven unit, unit मतलब होता है एटॉमिक मास यूनिट। और एक ए एम यू कितने के बराबर होता है? One point six seven into ten to the power minus twenty four gram. आ रहा है समझ में? तो सर कहाँ पे ये बहुत ज़्यादा हाई मॉलिक्यूलर वेट हुआ है, कितना ten to the power minus twenty four gram बता रहे हो? तो देखिए कार्बन का अगर मैं मास लिखूँ तो वो होगा one point six seven into ten to the power minus twenty four gram. ये एक कार्बन एटम का मास है। और उसके कंपेयर में अगर एक Polymer का मास आप देखो तो ten to the power three to ten to the power seven into one point six seven into ten to the power minus twenty four gram, कितना ज़्यादा हो जाएगा जब ये पावर यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा। ये कंपैरिजन में आपको हाई मॉलिक्यूलर मास बोला गया है। आया समझ में? नहीं तो आप बोलोगे सर जब टेन का पावर इतना ज़्यादा नेगेटिव है तो मल्टीप्लाई करेंगे तो वैल्यू तो छोटा ही हो जाएगा ना सर। एक यूनिट का बोला जा रहा है, समझ में आया? एक यूनिट का मास इतना ज़्यादा है तो आप सोच सकते हो कितने ऐसे छोटे छोटे यूनिट मिलके Polymer बनाएंगे तो कितना जायंट मॉलिक्यूल होगा। ओके, कंपेयर टू ये छोटे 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 कार्बन और ये सब के कंपेयर में। Both inorganic as well as organic polymer are known. ऐसे Polymer नोन है जिनमें कुछ में कार्बन होता है और कुछ ऐसे भी हैं जिनमें कार्बन नहीं होता। जिनमें कार्बन है उसे हम ऑर्गेनिक कहते हैं, जिसमें नहीं होता उसे कार्बन और भी कुछ होते हैं जिसे हम ऑर्गेनिक कहते हैं, जैसे carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, sulphur, phosphorus. अगर ये सारे हैं तो इसे हम ऑर्गेनिक कहेंगे, अगर ये नहीं है तो inorganic. You have learned in chapter 14 about carbohydrate. अभी जो बायोमोलिक्यूल का चैप्टर है इसके पीछे, उसमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, न्यूक्लिक एसिड, ये सारे इंपॉर्टेंट ऑर्गेनिक बायोपॉलीमर है। बायोपॉलीमर क्यों? क्योंकि ये लाइफ से रिलेटेड Polymer है, हमारी ज़िंदगी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Playing crucial role, playing crucial role in living world, इनका रोल बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या आप बिना कार्बोहाइड्रेट के रह सकते हो? क्या आप बिना प्रोटीन के रह सकते हो? जी नहीं, इसीलिए इनका रोल काफ़ी इंपॉर्टेंट माना गया है। In this chapter we'll consider mainly man made organic polymers. तो देखिए इस चैप्टर में ज़्यादा करके हम क्या कॉन्सेंट्रेट करेंगे, ऐसे Polymer जो हमने ह्यूमन ने बनाया है।
ओके, और फिर उसका हम क्या पढ़ेंगे कि वो कौन से टाइप का है, उसका प्रिपरेशन मतलब उसे बनाया कैसे जाता है और फिर उसे यूज़ कैसे किया जाता है। अब यहाँ पे नीचे कुछ ऐसे साइंटिस्ट के बारे में बताया गया है जिन्होंने Polymer को डिस्कवर करके नोबेल प्राइज़ जीता जीता है। जैसे एक साइंटिस्ट देखिए यहाँ पे, स्टॉडिंगर। ओके, इरविन स्क्रॉडिंगर से मत इनको कंपेयर कीजिएगा, वो क्वांटम फिजिक्स से रिलेटेड है। ओके, यहाँ पे ये अलग ही साइंटिस्ट है। स्टॉडिंगर ने नोबेल प्राइज़ जीता था कब? जब उन्होंने बताया कि जो Polymer होता है वो जायंट मॉलिक्यूल होता है और उसका मॉलिक्यूलर वेट काफ़ी ज़्यादा होता है। ये बताने के लिए उन्हें नोबेल प्राइज़ मिला। और कब? 1953 में। और फिर 1963 में नाटा रिसीव नोबेल प्राइज़, और इन्होंने क्या बताया कि जो Polymer होते हैं उनके अंदर स्टीरियो स्पेसिफिसिटी होती है। सर ये स्टीरियो स्पेसिफिक मतलब क्या होता है? देखिए stereo specific, stereo selective, regio specific, regio selective, ये सारे आइसोमेरिज्म से रिलेटेड टर्म है। ये वहीं पे पढ़ाएंगे तो अच्छा होगा, नहीं तो इसका एक डिटेल एक्सप्लेनेशन हो जाएगा। ठीक है, फिर भी अगर आपको इसके रिलेटेड जानना है तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए, हम वीडियो आपको जल्द ही बना के दे देंगे। नेक्स्ट, इन 1974 फ्लोरी नाम के साइंटिस्ट को नोबेल प्राइज़ मिला और इन्होंने क्या बताया? इन्होंने बताया कि जब हम Polymer बनाते हैं तो उसमें कौन-कौन से स्टेप इन्वॉल्व होते हैं। Polymer बनाने के स्टेप इन्होंने बताया। जो सबसे पहला था वो था चेन इनिशिएशन, फिर प्रोपगेशन और फिर लास्ट में टर्मिनेशन। मतलब सबसे पहले क्या होता है, चेन स्टार्ट, मतलब चेन, एक एक्चुअली अगर आपको बोलूँ तो इनिशिएशन स्टेप में फ्री रेडिकल बनता है। क्या बनता है? Free radical. और फिर नेक्स्ट स्टेप में, नेक्स्ट स्टेप में वो फ्री रेडिकल आगे जाके और किसी से कंबाइन होता है और फिर चेन जो है वो बढ़ती है। मतलब इसमें फ्री रेडिकल बनेगा, इसमें चेन ग्रोथ होगा और टर्मिनेटिंग में चेन ग्रोथ स्टॉप हो जाएगा। चेन ग्रोथ क्या हो जाएगा? स्टॉप हो जाएगा। आपने मूवी भी देखी होगी टर्मिनेटर, अर्नोल्ड, अर्नोल्ड श्वार्ज़नेगर करके जो साइंटिस्ट थे, I hope आपको पता होगा ज़रूर। तो इनिशिएशन में क्या होता है? फ्री रेडिकल बनते हैं। प्रोपगेशन में क्या होता है? प्रोपगेशन में चेन का ग्रोथ होता है। और टर्मिनेशन में क्या होता है? चेन मिल जाती है और फिर उसका ग्रोथ आगे स्टॉप हो जाता है। मतलब चेन ग्रोथ को हम रोक देते हैं। आया समझ में? टर्मिनेशन मतलब एंड हो गया। Classification of polymer, polymer का classification देखते हैं। Polymers are classified number of ways, बहुत सारे तरीके हैं Polymer को क्लासीफाई करने का। जैसे कि Polymer कहाँ से आया, उसको किस मेथड से आपने बनाया, उसके अंदर बॉन्डिंग कौन सी है, उसके अंदर केमिकल स्ट्रक्चर कैसा है, ऐसे। तो देखिए सबसे पहले बताया सोर्स। सोर्स मतलब क्या, क्या वो नेचुरल है, नेचर से मिला या फिर ह्यूमन ने बनाया, उसके बेसिस पे। फिर उसका अंदर केमिकल स्ट्रक्चर कैसा है, क्या वो अल्कोहल से बना है या फिर फिनॉल से बना है, ऐसे। मोड ऑफ पॉलीमराइजेशन, आपने उसे बनाया कैसे है, ओके, एडिशन रिएक्शन से बनाया कि कंडेंसेशन रिएक्शन से, ऐसा। मॉलिक्यूलर फोर्सेस मतलब Polymer की लेयर के बीच में कौन सा फोर्स है। टाइप ऑफ monomer, क्या आपने सारे monomer एक ही लिए हैं उसके बेसिस पे।
ओके, क्योंकि Polymer जो होते हैं ना वो को polymer भी होते हैं, मतलब जिसमें अलग अलग monomer लेके भी Polymer को बनाया जाता है और फिर फाइनली वो बायोडिग्रेडेबल है या नहीं है। तो इतने सारे तरीके हैं Polymer को क्लासीफाई करने के लिए। तो हम करेंगे क्या, स्टार्टिंग में तो हम पढ़ेंगे और फिर बाद में एक चार्ट बना लेंगे इस चैप्टर का, classification का और हर एक चीज़ का। और मैं आपको बताऊं ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है NEET और JEE पॉइंट ऑफ व्यू से। आपको हंड्रेड एंड वन परसेंट एक क्वेश्चन इसमें से मिलेगा। कहाँ आप जीओसी जैसा और कोऑर्डिनेशन कंपाउंड जैसा बड़ा चैप्टर पढ़ोगे और आपको JEE में एक क्वेश्चन मिलेगा। इससे अच्छा ये छोटे छोटे चैप्टर ख़त्म करके आप उतना ही वेटेज ले सकते हैं। तो चलिए आगे स्टार्ट करता हूँ मैं classification of polymer on the basis of source और ओरिजिन, कि Polymer को लाया कहाँ से गया है। Polymer are divided into three category. पहले तो है नेचुरल, फिर आता है सिंथेटिक और आ जाता है तीसरा सेमी सिंथेटिक। नेचुरल मतलब क्या? मतलब वो नेचर से मिला है, नेचर से, उसमें हमारा कुछ लेना देना नहीं है। जैसे आपने कुछ ऐसा देखा होगा जो रबर प्लांट होते हैं उनको अगर आप कुछ पॉइंटेड डिवाइस से या मशीन से ऐसे चोक कर दो तो यहाँ से ऐसे कुछ वाइटिश या फिर ब्राउनिश टाइप का मटेरियल निकलता है जिसे हम लेटेक्स कहते हैं। लेटेक्स, जी हाँ, रबर प्लांट की बात कर रहा हूँ मैं। ओके, तो नेचुरल सोर्स से मिलने वाले हैं। सिंथेटिक मतलब उसे हम लैब में बनाएंगे, और सेमी सिंथेटिक मतलब क्या, जिसे हम लैब में, मतलब नेचुरल से मिला है वो, लेकिन लैब में हम उसमें कुछ केमिकल ट्रीटमेंट करेंगे। मतलब जो एक्चुअल सोर्स है Polymer का वो क्या है, नेचर, बट हमने उस लेबोरेटरी में लाके उसके ऊपर थोड़ा सा केमिकल रिएक्शन करवाया और जिससे उसकी ड्यूरेबिलिटी, लुक्रेटिवनेस, स्ट्रेंथ ये सबको बढ़ा दिया। आया समझ में? तो चलिए देखते हैं सबसे पहले natural polymer. The polymer obtained from natural source are said to be natural polymer. They are further divided into two type, plant polymer या फिर एनिमल Polymer. प्लांट Polymer वो होते हैं जिनका सोर्स प्लांट होते हैं। सर प्लांट यही plant. Okay, these are obtained from plants, for example cotton and linen. Cotton, okay, linen जो है ये फ्लेक्सीड से मिलता है। आ रहा है समझ में? जैसे यहाँ पे देखिए कॉटन प्लांट से कॉटन मिलता है और फ्लैक्स प्लांट से लिनन मिलता है। Natural rubber is another example of natural polymer which is manufactured from the latex, जैसे कि मैंने आपको बताया, obtained from the bark of rubber trees. अब दूसरा देखते हैं एनिमल Polymer. एनिमल से हमको कौन से Polymer मिलते हैं? आर डिराइव फ्रॉम, ऐसे Polymer जो derive from animal sources. The example are wool. Wool आप सबको पता है, जो भेड़ होती है उनके स्किन पे आप सबने भेड़ देखा ही होगा। ओके, ऐसे चार टांगों वाली भेड़, ओके, और उनके ऐसे पूरे स्किन पे ऐसे वो लुगा होता है जिसे हम लोग निकाल लेते हैं और फिर अपना जो भी नीड है वो पूरा करते हैं ऐसे। दूसरा क्या है, सिल्क मिलता है हमें किससे, सिल्कवर्म से। बाकायदा इनकी खेती भी की जाती है। सर खेती मतलब, जी हाँ, इनको ग्रो किया जाता है आर्टिफिशियली, मतलब हम इनको सपोर्ट करते हैं ग्रो होने में। और फिर सिल्कवर्म देखोगे तो ऐसे इतने बड़े होते हैं ऐसे, और उनके ऊपर ऐसे छोटे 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 ऐसे रेशे आते हैं। बारिश के टाइम पे ये ज़्यादा दिखेंगे आपको सिल्कवर्म। हालांकि अब शहरों में तो इन्हें बहुत मुश्किल से ही देखा जा सकता है। आगे देखिए synthetic polymer. Synthetic polymer क्या होता है? ऐसे जो मैन मेड होते हैं, these are man made polymer. These polymer are artificially prepared by polymerization of one monomer और copolymerization of two और मोर monomer. मतलब क्या, आप एक ही monomer लेके बना सकते हो या फिर दो अलग-अलग टाइप के monomer लेके आप बना सकते हो। तो जो अलग-अलग टाइप के monomer होते हैं जो polymer बनाने के लिए यूज होते हैं तो उसे हम co polymer कहते हैं। ओके, और जिसमें सिर्फ एक ही monomer बार-बार रिपीट होता है, जैसे ए है तो पूरा polymer A A A A A से बना है तो उसे हम होमोपॉलीमर कहेंगे। और co polymer मतलब जिसमें एक से ज़्यादा, जैसे ए और बी monomer यूज हुए तो उसे हम क्या कहेंगे, A B A B polymer ऐसा। अब इसकी एग्जाम्पल देखिए, यहाँ पे नाइलॉन है। अब नाइलॉन का नाम नाइलॉन इसलिए है क्योंकि इसको जो साइंटिस्ट डिस्कवर किए थे वो दो जगह से थे, एक तो न्यूयॉर्क से थे और दूसरे कहाँ से थे, लंदन। तो दोनों में फाइट हो रहा था कि नाम कौन सा रखे, तो फिर एन वाई से आ गया न्यूयॉर्क और एल ओ एन से आ गया लंदन, और शॉर्ट फॉर्म में क्या हो गया, नाइलॉन। आया समझ में? आगे देखिए टेरिलीन, ये सबके स्ट्रक्चर आपको आगे हैं। Neoprene are synthetic polymer, they are classified into three sub type, namely fibre, synthetic rubber and plastic. अब फाइबर क्या होता है, आपको देखा होगा जो धागे होते हैं, जो नाइलॉन की रस्सी होती है ऐसे। सिंथेटिक रबर मतलब ऐसे रबर जो लैब में बनाए जाते हैं, और प्लास्टिक तो आप सबने देखा ही है। आगे देखिए semi synthetic polymer. What are semi synthetic polymer? Semi synthetic polymer वो होते हैं जो जिनके ओरिजिन तो नेचर से होते हैं बट उस पर हम कुछ केमिकल ट्रीटमेंट करते हैं। These are derived from natural polymers, these are also called regenerated fibres. Regenerated मतलब इन ऑलरेडी बने हुए थे बट उसमें क्वालिटी में हमने थोड़ा चेंज किया। Cellulose derivative such as cellulose acetate rayon, cellulose nitrate viscose rayon, cupra ammonium rayon are example of this category. देखिए अब कॉटन से जो कॉटन प्लांट है, जो कॉटन प्लांट है उससे तो हमें इजीली कॉटन मिलता है, बट वो कॉटन हमारे यूज़ का नहीं होता, या फिर आप ऐसे कह सकते हैं उसकी क्वालिटी थोड़ी लो होती है, तो उसे लेके हम लैब में थोड़ा उसका इम्प्रूवमेंट करा देते हैं, मतलब उसकी क्वालिटी, उसके स्ट्रेंथ, उसके अट्रैक्टिवनेस को बढ़ा देते हैं, तो वो क्या हो गया, सेमी सिंथेटिक। ओके, और सेमी सिंथेटिक को यूज़ किस में करते हैं, non inflammable photographic film.
Non inflammable photographic film. Non inflammable मतलब क्या? सबसे पहले आपको इन्फ्लेमेबल शब्द को समझना होगा। फोटोग्राफिक फिल्म तो आपको पता है, जैसे कि आपने अगर पहले का फोटो देखा होगा तो नेगेटिव्स होती है, ओके, उसे फोटोग्राफिक फिल्म कहते हैं। सिनेमा फिल्म होती है। वर्निसेस, वर्निसेस मतलब जैसे क्रीम होती है वैसे ही होता है ये भी। ग्रीस, ग्रीस देखा ना, जी हाँ, वैसा वर्निसेस। अब इन्फ्लेमेबल शब्द का मतलब क्या होता है, तो देखिए जरा ध्यान से सुनिए। फ्लेमेबल मतलब तो आपको पता ही होगा जो जलता है। अब ये इन्फ्लेमेबल क्या है? ओके, तो इन्फ्लेमेबल मतलब ये क्या हो रहा है, इन्फ्लेमेबल मतलब जिसका इग्निशन टेम्परेचर लो है। ओके, मतलब जो कम टेम्परेचर पे ही क्या हो जाता है, जल जाता है। तो आपको उसे बहुत ही संभाल के रखना होगा। इन्फ्लेमेबल जो कम टेम्परेचर पे क्या हो जाते हैं, बर्न हो जाते हैं। हाईली इन्फ्लेमेबल, जैसे आपने सुना होगा, जो पेट्रोल, पेट्रोल जो है ये इन्फ्लेमेबल होता है, लो टेम्परेचर पे भी ये क्या हो सकता है, बर्न हो सकता है। आपका इथाइल अल्कोहल है, ओके, और जिनका इग्निशन टेम्परेचर हाई होता है, मतलब वो लो टेम्परेचर नहीं, थोड़ा उनको टेम्परेचर लगेगा बर्न होने के लिए, उसे हम फ्लेमेबल कहते हैं। और जो बिल्कुल नहीं जलते उसे नॉन इन्फ्लेमेबल कहते हैं, नॉन फ्लेमेबल। ओके, ऐसा। आगे देखिए, use your brain power, differentiate between natural and synthetic polymer. तो इसमें तो बहुत सारे डिफरेंस हैं। नेचुरल का सोर्स क्या होता है, नेचर होता है, सिंथेटिक मैन मेड आर दे। फिर नेचुरल, अ, जो Polymer होते हैं वो बायोडिग्रेडेबल होते हैं मेजॉरिटी, और सिंथेटिक में मेजॉरिटी क्या होता है, नॉन बायोडिग्रेडेबल। फिर और क्या है कि जो natural, अ, Polymer होते हैं उनका स्ट्रेंथ कंपेरेटिवली synthetic polymer के कंपेयर में वीक होता है। ओके, ऐसा ड्यूरेबिलिटी को भी आप कह सकते हैं कि नेचर के कंपेयर में जो सिंथेटिक है उसकी ड्यूरेबिलिटी कम है। सर ऐसा क्यों सर? क्योंकि सिंथेटिक में हमने पूरे natural polymer को पढ़ के फिर बनाया, उसमें जो जो ड्रॉबैक्स थे उसको सबको हमने क्या कर दिया, इम्प्रूव कर दिया। आया समझ में? चलिए अब हम दूसरा classification देखते हैं, classification of the polymer basis of their structure. Polymer के स्ट्रक्चर के बेसिस पे हम उसका classification कर रहे हैं। पहला जो हमने किया वो किसके बेसिस पे किया, उसके सोर्स के बेसिस पे। अब देखिए classification of polymer on the basis of structure, depending upon how the monomer are linked together, that is the chain configuration.
That is the chain configuration. Polymer are classified into general type A linear, दूसरा ब्रांच और तीसरा three dimensional cross link polymer. इसका मतलब क्या है, देखिए यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट कीवर्ड जो आपके पेपर में होना चाहिए। Okay, monomer are link together, how monomer are link together, उसके बेसिस पे। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा कि monomer एक दूसरे से कैसे लिंक है उसके बेसिस पे। तो एक लीनियर हो जाएगा, फिर दूसरा ब्रांच आ जाएगा और तीसरा क्रॉस लिंक आ जाएगा। क्या होता है वो हम देखते हैं। The nature of the linking of monomer depends on the nature of number of functional group in them. ऐसा देखा गया है कि वो लीनियर होगा कि ब्रांच होगा कि क्रॉस लिंक होगा। ओके, ये डिपेंड करता है उनमें कितने फंक्शनल ग्रुप है। जैसे लीनियर है तो इसमें एक ही फंक्शनल ग्रुप होता है most of the time. When the monomer molecules are joined by linear arrangement, the resulting polymer is a straight chain polymer. मतलब ऐसे ही monomer जुड़े होते हैं, ऐसे सीधे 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 ऐसे, इसको लीनियर कहते हैं। It is obtained from bifunctional monomer. Bifunctional monomer, ये देखिए बाईफंक्शनल मतलब क्या, जो ग्रुप है फंक्शनल ग्रुप है वो दोनों दो फंक्शनल ग्रुप होंगे और दोनों सेम भी हो सकते हैं और अलग भी हो सकते हैं। अगर सेम हुए तो होमोपॉलीमर हो जाएगा और अलग होंगे तो कोपॉलीमर। होमोपॉलीमर मतलब जिसमें सेम मोनोमेरिक यूनिट है और कोपॉलीमर मतलब जिसमें अलग अलग मोनोमेरिक यूनिट है या फिर जनरली अल्कीन रहते हैं। ओके, एग्जाम्पल क्या है, polyvinyl chloride, high density polythene. अभी पॉलीविनाइल क्लोराइड या फिर हाई डेंसिटी पॉलीथीन क्यों बोला, अब देखिए इनका स्ट्रक्चर लीनियर है, तो लीनियर होने की वजह से क्या होगा, ये ऐसे Polymer ऐसे है, ये देखिए ऐसे लीनियर होने की वजह से इनका जो वॉल्यूम है वो कंपेरेटिवली कम होगा, मतलब वो कम वॉल्यूम में मास ज़्यादा होगा तो डेंसिटी ज़्यादा होगी। अगर अभी आप ब्रांच ले लो तो ये देखो ये ऐसे है, ये ऐसे आ गया और एक ऐसे, फिर एक दूसरा आएगा ऐसे, वो ऐसे है, इसका यहाँ पे ब्रांच है, इसका यहाँ पे ब्रांच है, तो क्या इनकी पैकिंग इतनी एफिशिएंट हो पाएगी? जी नहीं, इनका वॉल्यूम ज़्यादा होगा। ओके, और वॉल्यूम ज़्यादा होने की वजह से नो डाउट मास भी होगा, बट जो वॉल्यूम होता है वो कंपेरेटिवली ज़्यादा होता है किसके कंपेयर में, लीनियर के, तो ब्रांच का वॉल्यूम ज़्यादा होता है जिसकी वजह से उसकी डेंसिटी क्या होती है, कम होती है। तो ये लीनियर हो गए, हाँ समझ में ऐसा, और ये ब्रांच हो गए। और क्रॉसलिंक कैसे होता है, मान लीजिए ये एक Polymer का चेन है, ये एक Polymer का चेन है, तो इनके बीच में ऐसे क्रॉस लिंक हो जाएंगे, ऐसे ऐसे, देखिए ये जुड़ जाएंगे ऐसे ऐसे, आज समझ में तीनों का मैंने आपको बता दिया। चलिए अब देखते हैं थियरी पार्ट को थोड़ा एक बार और। Branch chain polymer, the second most common arrangement is that branch chain monomer having three functional group. तो याद रखना यहाँ पे दो फंक्शनल ग्रुप थे, यहाँ पे तीन, और इसमें क्या आ जाएगा, पॉली आ जाएगा। Okay, already having side chain और already having side chain give rise to branch chain polymer, low density polyethylene, low density polythene जो मैंने आपको बताया अभी ब्रांचिंग। ओके, इन्होंने भी नीचे स्ट्रक्चर दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे बी का स्ट्रक्चर देखिए, ये देखिए ब्रांचिंग आ गई ना, ये, ये इसके वजह से इनका वॉल्यूम बढ़ जाता है। और हमें पता है डेंसिटी क्या होता है, मास अपॉन वॉल्यूम, तो वॉल्यूम ज़्यादा तो डेंसिटी कम। ठीक है, चलिए देखिए उसका एग्जाम्पल क्या दिया था इन्होंने, लो डेंसिटी पॉलीथीन। ऊपर भी आपने देखा था पॉलीथीन ही था, नीचे भी पॉलीथीन है, सिर्फ उसके स्ट्रक्चर में फर्क है। आगे देखिए cross link polymer, third type of arrangement is said to be cross link polymer, network polymer, where cross links are produce between linear chain as shown in figure. Linear chain के बीच में क्रॉस लिंक आ जाएगा, ये देखिए। ओके, और ये लॉन्ग मतलब ये जो लिंकिंग है ये बहुत दूर दूर तक होगी ऐसे, इसीलिए इसको क्या बोला गया है, नेटवर्क। आ समझ में? Cross linking result from polyfunctional monomer, जैसे कि मैंने आपको बताया इसमें दो से ज़्यादा, दो तीन से ज़्यादा बहुत सारे फंक्शनल ग्रुप होंगे तो वो बीच में ज्वाइन हो जाता है। इसका एग्जाम्पल क्या है, बेकेलाइट और मेलामाइन। ये स्ट्रक्चर आगे हमको पढ़ना है, will study further, okay, detail में बेकेलाइट और मेलामाइन के बारे में। तो आई होप आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। तो इसी तरह सीखते रहिए, हमारी वीडियो को देखते रहिए और अपने माता-पिता साथ ही साथ अपने गुरु के नाम को रोशन कीजिए। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ नेक्स्ट एपिसोड में। Thanks a lot for watching the video. Bye bye.